मानि सुप्रीम कोट ने आरक्षन के विशे पर एक जैज्मेंट नहीं था SC और STK के रिजर्वेशन में क्रीमी लेयर का कोई प्रावदाम नहीं है बाबा साहिब अबेड करके संभिदान के अनुसार ही SC और STK का रिजर्वेशन की डिवस था एक बहुत ही नहीं वे अनुसुची जन जाती के अरक्षन के संधर में गुए कती महत्र पोड लेने दिया गया है उनसे हमारी पार्टी कताई भी सहमत नहीं दोस्तों सुप्रीम कोट की SC ST पर ठिपनी के बाद शोशल मीडिया से लेकर सियासी गलियारों में एक भुचाल सा था बसपर सुप्रीमो माया वती ने तो मीडिया के सामने आकर सीधे दो टुक में कह दिया था कि कते ही मन्जूर नहीं कि सविधानिक पीड़ दुआरा अभी हाली में पहली अगस्त दो हजार चोविस को देश में अनुसूचित जाती वे अनुसूचित जन जाती के आरक्षन के संधर्म में जो एक कती महत्रपोड ने ने दिया गया है चुन सेकर ने भारत में बंगला देश जैसे हालात हो जाने की बात तक कर दी थी हाल यह था कि खुद बीजेपी दलित विधायक सांसर तक बिफर पड़े थे यानि बहार से लेकर अंदर तक मोधी सरकार पर एक बहुत बड़ा सियासी दबाग था वो भी तब जब बीजेपी या मोधी किसी भी हाल में इसे बरदाश्ट नहीं कर सकते सहयोगियों को नराज नहीं कर सकते क्योंकि दूद का जला छाच भी फूख फूख कर पीता है दोजार चोबिस लोकसवा चुनाव में सविधान बचाओ के नारे से जो सियासत सुलगी थी उसमें बीजेपी मानुस्वासी हो गई यूपी सरीखे सबसे बड़े राज्ये में एक धडाम हो गई आदी सीटों पर आ गई भूमत से दूर हो गई और अब फिर से बवंडर मचा है सुप्रीम कोड के इस फैसले के सहारे सविधान खतम करने की साजिस के आरोप फिर से लग रहे है तो मोधी सरकार ने ले लिया है बड़ा फैसला सुप्रीम कोड का फैसला बदलेगी मोधी सरकार सांसदों के आगे जुकने पर मजबूर हुई मोधी सरकार नमशकार दोस्तों महमान सी कशब आपके साथ आप देख रहे है जुनता की अवास आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर पहली बार जुनता की अवास लिए चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें गंटी ज़रूर बजाए चैनल की भी और सरकार की भी आज की नेशनल मीडिया के मुकाबले में जुनता का साथ देजिए और उसकी ताकत बनिए जुनता की अवास बनिए और हो सके तो इसकी लिए चैनल को जोईन भी करें केंदर सरकार ने सुप्रिम कोट के हाल के उस फैसली को खारिस कर दिया है जिसमें अनुसूचित जन जाती आरक्षन के दाएरे से क्रीमी लेयर को बहार करने का आदिश दिया गया था केंद्रिय केबिनेट ने शुक्रुवार को इसे इस दलील के साथ खारिस किया कि बी आर अमबेडकर के सविधान SCST आरक्षन में क्रीमी लेयर का कोई प्रावधान नहीं है आपको बता दे कि सरकार क्रीमी लेयर को आरक्षन जारी रखने पर जुपतो गई है लेकिन बतोर पार्टी यानि भाजपा ने अभी तक साफ नहीं किया है कि वो सुप्रीम कोट के फैसले को खारिस करती है बीजेपी ने एक अगस्त के फैसले पर अभी तक आधिकारिक तोर पर अपना रुख नहीं बताया एंडिये के सहयोगी दल, एलजेपी, रान बिलास ने इस फैसले पर खुल कर रह सहनती जताई थी और कहा कि वे सुप्रीम कोट के फैसले पर शमिक्षा याचिका दायर करेगी है घटना करम शुकरवार को तब सामने आया जब भाजपा की लोग सबा और राजे सबा के SCST सांसदों ने PM मोदी से मुलाकात की और सुप्रीम फैसले पर आपत्ती जताई तब उन्हें आशवाशन दिया गया कि क्रीमी लेर को बहार करने की सुप्रीम कोट के फैसले पर कोई कदम नहीं उठाया जाएगा इस तरहे शुकरवार को सरकार के जुकने का दूसरा दिन था इसे पहले गुरुवार को वो वक्त बिल पर जुक गई थी जब सरकार को समर्थन दे रहे टीडीपी और लज़ेपी राम विलास पासवान ने इस बिल का विरोध कर दिया था यह भी लब संस्दिय समीती को भेज दिया गया है दरसल सुप्रीम कोट की सविधान पीठ ने एक अगस्त को छे एक बहुमत के फैसले में कहा कि अनुसूची जातिया सामाजिक रूप से सजातिय वर्ग नहीं है और उन्हें आरक्षन देने के मकसद से राजे उन्हें उप जातियों में वर्गी करित कर सकते है जो दलीत जातिया हाशिये पर है उन्हें आरक्षन का लाब दिया जा सकता है चार जजों ने SCST कोटे से क्रीमी नेर को बहार करने का समर्थन किया यानि दलीतों की वो जातिया जो आरक्षन का लाब लेकर भेतर इस्तीती में आ चुकी है उन्हें आरक्षन से भार किया जा सकता है भाजपा के SCST सांस्दों के अतराज पर मोधी सरकार फोरण जुग गई शुक्रवार रात को ही कैबिनेट बैठक बुला कर इस पर फैसला लिया गया उसके फोरण बार शुक्रवार रात को ही पत्रकारों को जानकारी देते हुए केंद्रिय मंत्री अश्वनी वैशनम ने कहा कि कैबिनेट की बैठक में सुप्रीम कोट के फैसले पर विस्तरित चर्चा हुई जिसमें SCST के लिए आरक्षन पर कुस हुजाब दिये गए थे उन्होंने कहा कि कैबिनेट का विच्चार है कि NDA सरकार सविधान के प्रापधानों के परती बंद है वैशनम ने कहा बियार अंबेड कर दुवारत दिये गए सविधान के नुसार SCST आरक्षन में क्रीमी लेयर का कोई प्रापधान नहीं है सरकार का मानना है कि SCST आरक्षन का प्रापधान सविधान के हिसाब से ही होना चाहिए मानने सुप्रीम कोट ने आरक्षन के विशे पर एक जज़्जमेंट दिया है इस judgment ने सुप्रीम कोट ने SC और ST के reservation के विशे में कुछ सुझाव दिये और cabinet का सू विचारित well thought through मत है कि NDA सरकार बाबा सहिब अंबेड करजी के बनाएं समविधान के प्रावधानों के प्रति प्रतिबद्ध है संकल्पबद्ध है बाबा सहिब अंबेड करजी के समविधान के अनुसार SC और ST के reservation में क्रीमी लेयर का कोई प्रावधान नहीं है cabinet का सू विचारित मत है well thought through decision है कि बाबा सहिब अंबेड कर के समविधान के अनुसार ही SC और ST का reservation की विवस्था होनी चाहिए पुल मिलाकर सरकार ने सपस्ट कर दिया कि आरक्षन की मोजूदव यवस्ता में छेरचार का उसका कोई रादा नहीं है जैसा है चलता रहेगा इससे पहले भाजपा के SC ST सांस्दों के परधार मंत्री से मिलने के बाद बुलन शेर से सांसद भोला सी नहीं कहा हमने उन्हें SC ST समुदायों के बीच क्रीमी लेर के बारे में मानिनिय सुप्रीम कोर्ट के जजो दुवारा दी गई टिपनियों के बारे में अपनी चिंताओं से अवगत कराया PM मोदी ने आशवाशन दिया है कि सरकार कोई कदम नहीं उठाएगी और धोराया कि वह SC और ST समुदायों के कल्यान के लिए खड़ी है वहीं PM मोदी ने एक्सपर कहा आज SC ST सांस्दों के साथ एक परतिनीदी मंडल से मुलाकात की SC ST समुदायों की कल्यान और शशक्ति करन के लिए हमारी परतिवदिता और संकल्प दोराया हिमाचर परदेश से बीजेपी सांसर सुरेश कुमार कश्रप ने कहा कि PM के साथ हमारी बैठक का यही एक मात्र एजेंडा था सांसर सुरेश ने कहा हम केवल ग्यापन देने के लिए परदान मंत्री से मिले लेकिन उन्होंने हमें आशवाशन दिया कि सरकार इस दिसा में कोई कदम नहीं उठाएगी परदान मंत्री ने हमसे कहा कि अदालत ने जो कहा वो केवल एक टिपनी है और सरकार पर बाध्यकारी नहीं है यानि सरकार उसे मानने के लिए मजबूर नहीं है दिल्ली से भाजपा सांसर योगेंद्र चुंदोलिया ने कहा यह टिपनी फैसले का हिस्सा नहीं थी लेकिन हमारे विरोधी अफवा फैला रहे है कि भाजपा के नेतिर्थ वाली सरकार क्रीमी लेर को बहार करना चाती है इसलिए हमने उपच्वारिक रूप से परदान मंत्री से मुलाकात की जिन्होंने हमें आशवाशन दिया कि SCST से क्रीमी लेर को बहार करने का कोई सवाल ही नहीं है भाजपा हमारे पार्टी अध्यक्ष और प्रदान मंत्री सभी इस मुद्धे पर एकमत है मोदी सरकार के इस फैसले पर बसपा सुप्रीमो मायावती ने खुशी जायर की है दोस्तो SCST कोटे पर सरकार का जुकुना महतपूर्ण है क्योंकि RSS और भाजपा का कई बार ये रुखाया है कि वो आरक्षन पर अलग राय रखते है RSS परमुक महण भागवत ने कम से कम दो मोको पर कहा कि आरक्षन की समिक्षा होनी चाहिए इसका जब जबरदस्त व्रोध हुआ और चुनाव समिक्रन की कारण RSS को यह बयान वापस लेना पड़ा लेकिन संग के मुक पत्र में भागवत का वो इंटर्व्यू आज भी मोजूद है भारत की स्वन जातियों की लंबे समय से ही है मांग है कि आरक्षन खतम क्या जाए और योगेता के अधार पर लोगों को दिया जाए भारत की स्वन जातियों की लंबे समय से ही मांग है कि आरक्षन खतम किया जाए और योगेता के अधार पर लोगों को नोक्रिया और शिक्षन संस्ताओं में परवेश मिले दलित समूदा इस मांग के खिलाफ है चुकि भाजपा के पास वन जातियों का सबसे बड़ा वोट बैंक है इसलिए अन्य राजनितिक दल उसे हमेशा आरक्षन विरोधी नजर से देखते है खेर आप किस पर क्या राय है हमें कमेंट कर जरूर बताए और बागी खबरों के लिए देखते रहे जो अन्ता की अवास